Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक इंटरव्यू जो कि वो देंगी pakistan के मशहूर पत्रकार और यूट्यूबर सोहेब चौधरी को। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके से लेटेस्ट दमदार और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
पूछना चाहती हूँ कि जब गायकार सिंगर गुलशन कुमार की हत्या हुई थी तो ये सारे मुसलमान कहाँ मर गए थे? कौन से नींद की गोली खा लिया था जो किसी ने एक भी स्टेटमेंट नहीं दिया? यहां तक कि बॉलीवुड वाले ने भी स्टेटमेंट नहीं दिया जो मुसलमान थे। खान ग्रुप ने एक भी स्टेटमेंट नहीं दिया कि उनकी हत्या पे बहुत अफसोस हुआ है। क्यों? क्योंकि गुलशन कुमार हर एक सनातनी, हर एक हिंदू जो Bharat में बसा हुआ है या पूरी दुनिया में बसा हुआ है, उसके दिल में भजन कीर्तन पैदा कर दिए थे। गुलशन कुमार ने एक आदत डलवा दी थी पूरी दुनिया के हिंदुओं को कि सुबह टीवी खोलना है और गुलशन कुमार जी, जी का भजन और कीर्तन सुनना है। नाइन्टीज की बात बता रही हूँ। अब आती है अनुराधा पौडवाल।
जी जी।
अनुराधा पौडवाल इतनी खूबसूरत गायकार कि गला ना हो कांच हो, कांच की तरह आवाज निकलती थी, जिन्होंने हिंदू महिलाओं के दिल में माता की भक्ति, जागरण, पूजा, आराधना, संस्कृति, संस्कार, सभ्यता, अपने धर्म के प्रति लगाव, अपने धर्म के प्रति झुकाव को पैदा करवा दिया था अपनी, अपने भजन कीर्तन के द्वारा। अनुराधा पौडवाल जी को धमकी आई थी और तब से जो चुप हुई हैं आज तक चुप हुए। यही नाइन्टीज की बात है। अब आती है विद्या भारती, नाइन्टीज की हीरोइन और इतनी कमाल की अदाकारा कि जब शाहरुख खान के साथ उनकी मूवी आई तो शाहरुख खान दिव्या भारती की एक्टिंग के सामने चाय कम पानी हो गया और तारीफ सारी बटोर करके दिव्या भारती ले गई। मर्डर हो गया, मर्डर हो गया। अब आते हैं सुशांत सिंह राजपूत, जिनकी हत्या के पीछे कहीं ना कहीं लिंक बाबा सिद्दीकी का भी आ रहा था। बड़ी आलोचना बाबा सिद्दीकी की भी हो रही थी। इंटेलिजेंट माइंड, बहुत बुद्धिमान, अपने धर्म के प्रति बहुत ज्यादा झुकाव और गजब की एक्टिंग पर करके एक ऐसा, एक ऐसा नई दिशा एक्टिंग की दुनिया में लेकर आया था कि धीरे-धीरे खान फैमिली और उनके आने वाले जो औलादे हैं उनका पत्ता कटता हुआ दिखाई दे रहा था। मर्डर हो गया, हो गया मर्डर। क्यों? इस पर कोई नहीं रोएगा, इस पर कोई छाती नहीं पीटेगा, इस पर मातम नहीं होएगा, हाय हाय नहीं होएगा। क्यों? सच बोलने में कहाँ की कहाँ किसका डर, काहे का डर? अल्लाह ने भी कहा है कि सच कहा करो।
झूठ का पर्दाफाश होता है, सच अल्लाह को भी पसंद है। अब आते हैं पॉलिटिशियन पर। दिग्विजय, कांग्रेस के बहुत बड़े नेता, कैबिनेट मंत्री, राज्यसभा एमपी रह चुके, लोकसभा एमपी रह चुके और कांग्रेस के गद्दावर नेता। दोस्ती किससे? जाकिर नायक से। गला किसको लगाते थे? जाकिर नायक को। भगाने में किसका साथ दिया? जाकिर नायक का। भगोड़ा जाकिर ना-, नायक को मलेशिया तक पहुंचाने में खर्चा किसने किया? शायद इन्हीं लोगों ने। हमारे पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह, दोस्ती किससे? यासीन मलिक से। दस्तरखान किसके साथ बिछाते थे? यासीन मलिक के साथ। मुर्गा किसके साथ तोड़ते थे तंदूरी? यासीन मलिक के साथ। मुगलाई खाना किसके साथ खाते थे? यासीन मलिक के साथ। हमारी सोनिया एंटोनियो जी, किसके प-, अ, गांधी परिवार की बड़ी बहू, बड़ी बहू, दोस्ती किसके साथ? चाइना के साथ। किसके साथ वाइन खड़काया करती थी? चाइना के साथ। और वो चाइना जिसने Bharat का हमेशा इकोनॉमी डुबाने में सोनिया गांधी की मदद से हमेशा Bharat की इकोनॉमी डुबाई। अब आते हैं जनाब हजरत आला राहुल गांधी जी पर। विदेशी यात्रा जब करते हैं, चाहे, अ, अमेरिका चले जाएं, चाहे कजाक-, कजाकिस्तान चले जाएं, चाहे तुर्किस्तान चले जाएं, चाहे वॉशिंगटन चले जाएं, मुलाकात किससे करते हैं? Bharat विरोधी ऑर्गेनाइजेशन से। किसको रोटी वोटी देते हैं? Bharat विरो-, विरोधी ऑर्गेनाइजेशन से। बुराई किसकी करते हैं? माइक पकड़ करके Bharat, Bharat के विरोध में क्या कहते हैं कि सिख जो है वो कड़ा नहीं पहन सकते, दस्तार नहीं पहन सकते Bharat में। तस्वीरें आती हैं कि जो लोग Bharat को डुबा देना चाहते हैं, जो लोग Bharat को मिट्टी में मिला देना चाहते हैं, राहुल गांधी जी बैठ करके उनके साथ आराम से शराब नवेशी करते हैं। अब आते हैं अखिलेश यादव जी पर। अभी हालिया में समाजवादी पार्टी और कांग्रेस पार्टी के अलायंस पार्टी अखिलेश यादव जी ने कहा, उनके समर्थक ने कहा है, उनके बड़े नेता ने कहा है कि औरंगजेब की तरह तलवार लेकर के सबका गला काटेंगे। कल की एक घटना बताती हूँ। न्यूज 18 हिंदी डिबेट पर एक बहुत बड़े पत्रकार को समाजवादी पार्टी के एक प्रवक्ता ने धमकी दी कि जिस दिन उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार आ जाएगी, उस पत्रकार को फेक, अ, फैब्रिकेट केस में फंसा करके जेल की हिरासत में डाल दिया जाएगा। अब आते हैं केरला, जो अंडर कांग्रेस सरकार है, वहां आतंकवाद को बढ़ावा देने वाले पीएफआई का विदेश तक मकड़ी जाल, तीस हजार आतंकी सेना, हवाला से आ रहा केरला में पैसा। कोर्ट में 2022 में यह मोहर लगा दिया कि पीएफआई आतंकी संगठन है। कोर्ट के जजमेंट और ऑर्डर पर पीएफआई को बैन कर दिया गया, पर कांग्रेस की अंडर लीडरशिप में यह आतंकी ऑर्गेनाइजेशन फल रहा है, फूल रहा है। आज ही ईडी ने इसका खुलासा किया है, आज, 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 अभी आठ घंटे पहले।
अब, अब तो इन सबको जेल जाना चाहिए, इन सबको गैंगस्टर बोलना चाहिए, इन सबको टेररिस्ट बोलना चाहिए। अब आता है दूसरा सवाल, क्या लॉरेन ने कभी pakistan का समर्थन किया है?
ठीक है।
क्या लॉरेन ने कभी खालिस्तान का समर्थन किया है? क्या लॉरेन ने कभी रेप किया है? क्या लॉरेन ने किसी टेररिस्ट से युक्त होने का कोई अंदेशा कोर्ट को मिला है? क्या लॉरेन ने किसी नशा का व्यापार का इल्जाम Lawrence Bishnoi पर है? क्या लॉरेन पर लैंड माफिया का इल्जाम है? क्या लॉरेन ने कभी अपने बयान में किसी मजहब वालों को कोई तकलीफ पहुंचाई है? क्या लॉरेन ने कभी किसी गरीब मासूम को कुचलकर मौत के घाट उतारा है? नहीं, नहीं। इलाहाबाद हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच के एक जज थे आर के अग्रवाल, उनका जजमेंट आज मैं पढ़ रही थी, मुझे याद आया कि उन्होंने कहा था, who will decide who are terrorist और नॉट। कौन डिसाइड करेगा कि वो टेररिस्ट है या नहीं है, या गैंगस्टर है या नहीं है, ये तो कोर्ट और जज डिसाइड करेगा ना। पर लॉरेन का केस तो अभी, अभी अंडर ट्रायल है, अभी तो, अभी तो ये साबित नहीं हुआ है कि वो गैंगस्टर है भी कि नहीं है। और मैंने आपको एक्टर एक्ट्रेस के बारे में बताया, पॉलिटिशियन के बारे में बताया, तो जि-, जितना बुरा लॉरेन ने नहीं किया है उससे ज्यादा बुरी बुरी बातें और घटनाएं मैंने प्रूफ के साथ आपको बता दी हैं। आज आप
जी जी, इधर ये एक लॉजिकल बात है, बिल्कुल एज ए कानून का लॉ के स्टूडेंट मैं भी इस चीज को समझता हूँ।
जस्टिस
मतलब ये अभी इस चीज को मैं क्लियर करता चलूं कि डेफिनेटली India के कानून, जहां का India का सिटीजन Lawrence Bishnoi है, और India के कानून के मुताबिक अभी ना तो उसे सजा हुई है, ना ही कोई उसके ऊपर कोई हुआ है कि भाई ये यानी ये एक टेररिस्ट है या एक गैंगस्टर है, अभी नहीं हुआ। तो इसका मतलब है जब तक कानून नहीं कहता, ऐसे तो मेरा जिसका दिल करेगा, मैं जिसको दिल करूंगा मैं कहूंगा ये आतंकवादी है, जिसका दिल करेगा मैं कह दूंगा कि ये गद्दार है, ऐसे तो कुछ नहीं होगा, ऐसे तो मेरे पे कई दफा फतवे लगे। तो इसका मतलब जो किसी का भी दिल करे, किसी पे भी, नाजिया जी को कोई उठ के कह दे कि ये गद्दार है, ये pakistan के साथ बैठ के प्रोग्राम करती है, pakistan के साथ मिली हुई है, इसका मतलब है कोर्ट जब तक डिसाइड नहीं करता किसी भी कंट्री के सिटीजन के लिए, उसका कोर्ट डिसाइड नहीं करता, तब तक वो ऑफिशियली गैंगस्टर, इसका मतलब हम लॉरेंस को गैंगस्टर नहीं कह सकते अभी।
नहीं कह सकते, नहीं कह सकते, क्योंकि मैं आपको इलाहाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच आर के अग्रवाल जज का मैं आपको, अ, जजमेंट बता रही हूं, जिसमें उन्होंने कहा भी है कि, अ, उसके बाद फिर समाजवादी पार्टी को कहा है कि आज आप टेररिस्ट को छुड़वा रहे हैं, कल आप इसको पद्म भूषण और, और सम्मानित कर, कर देंगे। अब आप सोचिए, समाजवादी पार्टी एक टेररिस्ट था जो अरेस्ट हुआ था उत्तर प्रदेश में, जब समाजवादी पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में थी, गर्मी से लू से वो जेल से कोर्ट आते वक्त उसकी मृत्यु हो गई, चक्कर खा करके गिर गया और इमीडिएट हार्ट अटैक हुआ और वो मर गया। आपको पता है समाजवादी पार्टी ने धरना कर दिया, दे दिया और भूख हड़ताल किया कि क्यों, कैसे मर गया टेररिस्ट, मेरा, मेरा प्यारा दोस्त टेररिस्ट कैसे मर गया। Mukhtar Ansari land mafia terrorist जिसने कई रेप करवाए, कई लैंड माफिया का काम करवाया, कई स-, अ, वक्फ बोर्ड की जमीन हज-, अ, संपत्ति को हड़प करवाया, कई मासूमों की जान ले, ले ली, मर्डर, मर्डर किया, नशे का व्यापार करता था। लेकिन जैसे ही मुख्तार अंसारी की मृत्यु की बात आई, सारे समाजवादी पार्टी खड़े हो गए, हाय मेरा मुख्तार मर गया, हाय मेरा मुख्तार मर गया। भाई।
ये वही Bharat के लोग हैं मुसलमान, और ये वही कांग्रेस और कांग्रेस से जुड़ी हुई पार्टियां हैं जो आतंकियों के मरने पर मातम करती है। और Lawrence Bishnoi को तो अभी जज ने बोला भी नहीं है कि भाई वो गैंगस्टर है, आतंकी तो, तो दूर दूर तक नहीं है वो, लेकिन गैंगस्टर है ये भी अभी जज ने कंप्लीट अभी ऑर्डर में नहीं लिखा है। अब आती है बात शोएब, संजय दत्त
जी।
एक्टर संजय दत्त, तो वो भी तो टेररिज्म एक्टिविटीज में टाडा के केस में अंदर थे, चरस गांजा का व्यापार करते थे दाऊद इब्राहिम के साथ, कुत्ते की तरह कॉलर, कॉलर पकड़ के घसीट करके पुलिस लेकर के गई थी जेल में। लेकिन हम इनको एक्टर बोलते हैं ना, लोग सीटी बजाते हैं ना उनकी न्यू-, उनका फिल्म देख करके। Salman Khan, इसने दारू पी करके गरीब मासूम, अ, लोगों को रोड पर कुचल दिया था, मौत के घाट उतार दिया था। पर जैसे ही Salman Khan पर्दे पे आता है, हुड़ हुड़ दबंग दबंग करता है, लोग सीटी बजाते हैं ना, लोग अपने पॉकेट से पैसा ले करके उसकी फिल्में देखने जाते हैं ना। लेकिन यही Salman Khan दारू के नशे में धुत होकर के लौंडियाबाजी करके आ रहा था और गरीब मासूम कई लोगों के सीने पर गाड़ी चढ़ा करके कुचल दिया और कभी माफी भी नहीं मांगा। लेकिन इसको लोग हीरो बोलते हैं ना। तो फिर अगर कोई Bharat का एक वर्ग Lawrence Bishnoi को अगर हीरो मानता है तो मानने दो ना, क्या फर्क पड़ता है। जब जज बोल देगा कि भाई ये गैंगस्टर है तो आप देखना सारे लोग खुद ही पीछे हट जाएंगे।
तो आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा Nazia khan जी ने बात की Lawrence Bishnoi के बारे में। और जैसे कि आप जानते हैं कि हमारे देश में आजकल गर्म मुद्दा चल रहा है Salman Khan वर्सेस Lawrence Bishnoi, तो आप किसको सपोर्ट करते हैं? आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय Bharat.